गाइज अगर आप भी घर बैठे बैठे अपने ओवरॉल बॉड़ी को डिटॉक्स करना चाहते हैं वो भी बिल्कुल सस्ते में नाच्रल तरीके से तो डिफिनेटली आज का मेरे ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही हल्फुल होने बाला है डिटॉक्सिफिकेशन क्यों जरूरी है जब हम रोजाना कुछ ना कुछ खाते हैं या अभी तक जो भी हमने ऊट पटांक चीज़े खाई हैं ओईली बाहर का तो वो कही ना कहीं जाके हमारे बॉड़ी में स्टोर होने लगता है यानि सडने लगता है पचता नहीं है ठीक है ह हमारा शुरी इसको पचा नहीं पाता तो पहला प्रॉब्लम कहा आता है हमारा वेड गेन होना शुरू हो जाता है समय से पहले एजिंग आने लगती है हमारे दातों में क्याविटी की प्रॉब्लम हो जाती है दातों में सेंस्टिविटी की प्रॉब्लम हो जाती है हमारा ब इंपल आकनी बहुत बढ़ गए है तो वह यही में इस्यू होता है कि हमारी बॉड़ी में गंदगी जमा हो गई है तो आज सी अपनी गंदगी को जो शरीम में जमा है उसको क्या करना यार आपका बॉड़ी को डस्ट बीन थोड़ी ना है तो इसको निकाल कि पाहर फेको साथ में मेरी इस ट्रेक को फॉलो करने के बाद आपको जो बेनेफिट होने वाले ना वो भी आगे वीडियो में जरूर बताऊंगी तो चलिए वीडियो स्राट करते हैं लेकिन उसे पहले अगर आप मेरे चानल पर नहीं है तो चानल को सब्स्राइब जरूर करें वीडियो पसं आप के उस बड़ी हो चुकी एफ़ से जक्राइब स'll पाली देखें बंद कर दिया है लेकिन मैं चाहती हूं कि जितनी मेरी फामिली बड़ी हो चुकी है 12 *** जितने भी मेंबर्वरிए अस shallis और्ग ने वीडियो को देखें और आज – अपने जिंदी कि मेलगी Angis च्छायम वो comment box में ज़रूर बताना तो oil pulling के लिए सबसे पहले आपको चाहिए virgin coconut oil नॉमल वाला coconut oil बिलकुल भी नहीं virgin coconut oil आपको पतांचली का मिल ज़ाएगा किसी भी अधर brand का मिल ज़ाएगा आपने ले लेना है एक चमच आपने लेना है सुभा उठते ही आपने कुला नहीं करना बासी मूँ आपने एक चमच oil का अपने मूँ में डाल लेना है मूँ में डालने के बाद में आपको minimum 10 मिनट और maximum आपको एक घंटा भी आप उसको लेकर जा सकते हैं अगर आपसे starting में 10 मिनट नहीं हो रहा तो दो मिनट से अपनी हाबिट बनाए दो मिनट तक इसको करें या एक मिनट ही कर लें लेकिन करें जरूर हार नहीं माने कि मुझसे नहीं होगा जब आप oil pulling करेंगे तो आपका मूँ धक जो है ठकने लग जाएगा दर्द करेगा गाल आप यहाँ इस तरीके से जैसे आप देख रहे हैं मुझे करते हुए और पुलिंग करना है और पुलिंग करते हैं अपने घर के रोजमना के काम भी कर सकते हैं लेकिन जब आपको प्राक्टेस हो जाएगी स्टार्टिंग में आपका माइन पूरा वहीं पर आएगा और पुलिंग कर रहे हैं तो आपको उस ओइल को अंदर नहीं ले जाना क्योंकि जब हम और पुल करते हैं तो वह हमारे सारे जितने भी बेक्टेरियाज है गंदगी है हमारे शरीर को उसको अपने साथ मैकनेट की तरह चिपका लेता है तो वही गंदगी हमें एक बूंद भी अंदर लेके नहीं जाने जब आप उसको पांच मिनट और पुलिंग करेंगे कुला करते रहेंगे और कुला करने के बाद जब आप इसको थूकेंगे डर्ना मन वाइट जब निकलेगा वो जब हम ओईल को ऐसे इती तक अपने मूँ में कुला करते हैं तो जब जब जाग बन जाता है जब जब निकल गया तो आप यह सोचो कि आपके शरीर में जितनी भी गंद की थी ना वो सारी के सारी बहार निकल गई है इसका फाइदा क्या होगा आप ध्यान रखेगा आपके बाल पहले से कहीं ज़्यादा शाइनी हो जाएगे सिरफ टू वीक्स में आपके स्किन पर इतना ब्यूटफुल ग्लो आएगा ना कि आपसे पहले कभी आपने इमाजिन नहीं करोगा आपने पिंपल आपके दूर हो जाएगे अगर आपके हुटनों में दर्थ था वाद का प्रभाव आपके शरीम ने बहुत ज़दा बड़ा हुआ था तो वह इससे खतम हो जाएगा साथ ही साथ यह आपके डाइडेशन को बहुत अच्छे से बूस्ट करेगी मेटाबॉलिजम को बहुत अच्छे से फास्ट कर देगी अगर आपके दातों में सेंसिविटी की प्रॉबलम थी यानि ठंडा गरम लगता था तो वह दूर हो जाएगा आपके दात मोतियों की तरह चमक उठेंगे दमक उठेंगे तो आज से ही इसको अपने जिंदिकी में शामिल करें अपने बच्चों को भी कराएं इसकी कोई भी एज लिमिट नहीं अगर आपका बचा 10-12 साल का है समझदार हो चुका है तो डिफिनिटी उसको और पिर देखें उसके चेहरे पर उसके शरीर में आने वाला नूद I hope कि आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा इनोवेटिव लगा होगा ऐसी हमीशा आपकी जिंदिकी में कुछ नया लाती रहोंगी आपकी जिंदिके को खुशनुमा बनाती रहोंगी मिलते हम नेक्स वीडियो में, Bye Bye, Take Care, Stay Healthy, Be Positive, Stay Safe, Love You All